दलित राजनीति के सबसे बड़े पुरोधा इसलिए हैं कि इन्होंने एक लंबे समय तक मंत्रालय मंत्री के रूप में कार्य किया।
हम्म।
इनका एक लंबा अनुभव है, राजनीतिक अनुभव। आप एक व्यक्ति बता दीजिए जो दलित हो और इनके इतना अनुभव रखता हो राजनीतिक रूप से।
हम्म।
अस्सी से जब से विधायक बने हैं तो आप अभी कहाँ पर खड़े हैं? 2023 में खड़े हैं।
हम्म।
तो तैंतालीस साल का एक बेहतरीन राजनीतिक कैरियर रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री श्री जीतन राम मांझी ने आँख दिखाने का काम नहीं किया है, या संतोष सुमन जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनका आँख दिखाने का उद्देश्य नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये बताना चाहते हैं हमारे कार्यकर्ताओं को खासतौर से कि हम लोग सब सब जगह तैयारी करें, क्योंकि हमारी पार्टी क्या है, अपनी पार्टी है, हम किसी साथ गठबंधन में ज़रूर हैं, लेकिन हम किसी के गुलाम नहीं हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अभी सेना में भर्ती का बात हुआ था तो उसमें भी जो सरकार ने, केंद्र सरकार ने खासतौर से जो नीतियाँ बदली, जिसके कारण कितना तोड़फोड़ हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम उन सब युवाओं को बताना चाहते हैं कि अगर आप हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के साथ आएंगे तो हम उनकी समस्याओं पर पॉजिटिवली रिएक्ट करेंगे।
हम्म।
सवाल ये नहीं है कि चार सीट हम लोगों ने जीता, सवाल ये है कि हम कितना काम कर रहे हैं और हमारे साथ जो युवा लोग काम कर रहे हैं हमें उनको भी तो मौका देना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे पूरे बिहार में जो टीम काम कर रही है उसको भी तो मौका देना है अपने लोगों को।
लोकसभा का चुनाव आने वाला है, लेकिन बिहार में जो महागठबंधन में जो घटक दल हैं वो अब महागठबंधन की जो बड़ी पार्टियां हैं उनको आंख दिखाना शुरू कर चुकी है। पिछले दिनों खुद संतोष कुमार सुमन सुमन यानी अभी वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हो गए हैं हम पार्टी के, यानी जीतन राम मांझी की पार्टी से, उन्होंने कह दिया कि 50 VidhanSabha सीट पर हमारी सीधे जो है एक तरह से दावेदारी होगी। और उसके अलावा मांझी जी ने भी कहा कि नीतीश जी से जो हमने वादा किया था अगर वो नहीं मानते हैं तो हम उस वादे को भूल भी जाएंगे। हमारे साथ युवा विंग के यानी कि मांझी जी की जो पार्टी है हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, युवा विंग के प्रवक्ता हैं, मुख्य प्रवक्ता हैं संतोष कुमार जी। संतोष कुमार जी, ये आंख दिखा रहे हैं या बार्गेनिंग हो रहा है, क्या हो रहा है?
आंख नहीं दिखा रहे हैं, आपने हमको मौका दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। माननीय पूर्व मुख्यमंत्री श्री जीतन राम मांझी ने आंख दिखाने का काम नहीं किया है, या संतोष सुमन जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनका आंख दिखाने का उद्देश्य नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये बताना चाहते हैं हमारे कार्यकर्ताओं को खासतौर से कि हम लोग सब सब जगह तैयारी करें, क्योंकि हमारी पार्टी क्या है, अपनी पार्टी है, हम किसी साथ गठबंधन में ज़रूर हैं, लेकिन हम किसी के गुलाम नहीं हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग जो हैं अपने निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हैं और पार्टी तो चुनाव का तैयारी करेगी ही, तो इसीलिए वो कर रही है।
हम्म। हाँ। लेकिन युवा पर खास आपका फोकस है, पिछले दिनों यात्रा भी हुआ, संतोष मांझी खुद यात्रा पर निकले हुए थे, मकसद क्या है?
मकसद ये है कि हमारे जो बिहार राज्य है, विशेषकर आप देखिएगा कि युवाओं के साथ बहुत समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है और साथ साथ है कि समय पर अथी नहीं हो पा रहा है, एग्ज़ाम वगैरह नहीं हो पा रहा है, जिसको लेकर मतलब कि हल्ला उल्ला हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
और आप देखे होंगे कि जब अभी सेना में भर्ती का बात हुआ था तो उसमें भी जो सरकार ने, केंद्र सरकार ने खास तौर से जो नीतियाँ बदली, जिसके कारण कितना तोड़ फोड़ हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम उन सब युवाओं को बताना चाहते हैं कि अगर आप हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के साथ आएंगे तो हम उनकी समस्याओं पर पॉजिटिवली रिएक्ट करेंगे।
हम्म। लेकिन अब मांझी जी कह रहे हैं कि जो वादा था उसको हम भुला सकते हैं, छोड़ सकते हैं, पहले दो मंत्रालय था, अभी एक ही मंत्रालय है, ये क्या है? क्या बीजेपी के तरफ से भी कुछ ऑफर ऊपर आ रहा है?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि बीजेपी की तरफ से ऑफर आ रही है।
हम्म।
मांझी जी ने या हमारी पार्टी ने ये वादा किया है कि हम युवाओं के प्रति ध्यान देंगे।
हम्म।
जैसे पहले हमारा जब सरकार में थे हम लोग, महा थी बीजेपी के साथ जब अलायंस थी तो दो मंत्रालय हमारे पास था। फिर यहाँ पर जब महागठबंधन के साथ आए माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी, तो हमारे पास एक मंत्रालय है।
हम्म।
तो वो तो अलग विषय है, उस पर हम लोग नहीं जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बात यहाँ ये है कि हम लोग जो वादा करके आए हैं जनता से, हमारी पार्टी छोटी पार्टी है, चार ही सीट जीते हैं, लेकिन हम लोगों ने जो वादा किया है युवाओं से उसको तो पूरा करना होगा ना, क्योंकि आपको तुरंत अभी चौबीस में चुनाव में जाना है, पच्चीस में जाना है, तो जनता तो आपसे सवाल करेगी ना कि आपने जो वादा किया था उसका क्या हुआ।
हम्म। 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 तो 50 सीट की जब आप बात कर रहे हैं तो एक सवाल तो होगा ना कि भाई जो पार्टी चार सीट पर चार सीट जीत पाई हो, वो 50 सीट का डिमांड कैसे कर रही है?
सवाल ये नहीं है कि चार सीट हम लोगों ने जीता, सवाल ये है कि हम कितना काम कर रहे हैं और हमारे साथ जो युवा लोग काम कर रहे हैं हमें उनको भी तो मौका देना है।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे पूरे बिहार में जो टीम काम कर रही है उसको भी तो मौका देना है अपने लोगों को।
हम्म।
और उससे भी बड़ी बात आप ये देखिए, जब परिसीमन होगा तो बिहार में सीटों की संख्या क्या होगी, बढ़ेगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी?
हम्म। हम्म। हम्म।
लोकसभा की ही सीट साठ के आसपास चली जाएगी, बीस सीट के आसपास बढ़ेगा, तो विधानसभा की भी सीटें बढ़ेंगी ना।
हम्म।
तो हम देखते हैं कि अगर विधानसभा की सीट बढ़ेगी तो करीब करीब वो पचास साठ के आसपास पहुंच जाएगी। किसके लिए? सिर्फ एस सी एस टी के लिए।
हम्म।
तो स्वाभाविक रूप से है कि हमारा दावा सही है।
लेकिन अभी तो राजनीति जो है वो कैसे आप कह रहे हैं कि जीतन राम मांझी जो है वो दलितों को नेता है, ऐसा तो कोई है नहीं। हाँ जरूर मांझी समाज के नेता हो सकते हैं।
ये आपका परसेप्शन है, ये आप एक मीडिया लॉबी में चल रहा है कि आप एक जाति को सूचक कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
दलित राजनीति के सबसे बड़े पुरोधा इसलिए हैं कि इन्होंने एक लंबे समय तक मंत्रालय मंत्री के रूप में कार्य किया, इनका एक लंबा अनुभव है, राजनीतिक अनुभव।
हम्म। हम्म।
आप एक व्यक्ति बता दीजिए जो दलित हो और इनके इतना अनुभव रखता हो राजनीतिक रूप से।
हम्म।
अस्सी से जब से विधायक बने हैं तो आप अभी कहाँ पर खड़े हैं? 2023 में खड़े हैं, तो तैंतालीस साल का एक बेहतरीन राजनीतिक कैरियर रहा है।
हम्म। दूसरी तरफ चिराग पासवान भी तो है, पासवान की लेगेसी तो है ना उनके पास।
चिराग पासवान का तैंतालीस साल का हर लिगेसी है, लेकिन क्या उनके पास अनुभव है?
पिताजी का तो अनुभव था उनके।
पिताजी का अनुभव था, है नहीं ना।
हम्म।
माननीय रामविलास पासवान जी जो स्वर्गीय हुए, उनका रहते तो ये बात माना जाता है क्योंकि वो जीतन राम मांझी से सीनियर नेता हो, लेकिन उनके जाने के बाद बिहार की राजनीति में दलित राज दलितों में सबसे सीनियर नेता कौन है?
हम्म।
कौन है?
हम्म।
जीतन राम मांझी जी हैं।
हम्म।
और उससे भी बड़ी बात यह है कि इनको जितना भी समय मिला इन्होंने अच्छा काम किया। आप ग्राउंड पर जाकर किसी से भी पूछ सकते हैं। वो विधि का विधान कहिए या भाग्य का जो भी खेल कहिए, ये समय बहुत कम रहा।
हम्म। क्या बीजेपी की तरफ से कोई ऑफर ऑफर आया आप लोग को?
ऐसी ऐसी कोई ऑफर नहीं है कि गवर्नर का ऑफर दिया जा रहा है।
सुने गवर्नर का ऑफर आ रहा है।
ये अफवाह इसलिए फैलाई जा रही है ताकि लोगों में एक रहे, इनके प्रति संशय पैदा हो सके।
चलिए, तो संतोष कुमार जी हैं, युवा विंग के राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात इन्होंने कही कि परिसीमन होने वाला है और 50 सीट का अगर हम डिमांड कर रहे हैं तो उसमें कोई गलत नहीं है। बिहार की राजनीति में, दलित की राजनीति में जो है सबसे बड़ा अगर कोई नेता है, सबसे बड़ा कोई पुरोधा है तो वो है जीतन राम मांझी, और आने वाला समय बताएगा। फिलहाल आप Janta Junction देख रहे हैं।